नमस्कार, मैं शमूल आपका स्वागत करती हूँ career couch with Shubhankar के एक नए एपिसोड में। स्टूडेंट्स, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है संचार, यानी कि कम्युनिकेशन, जो कि मेरा एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और फेवरेट टॉपिक है। तो आज मैंने अपने ही इस शो में जिन गेस्ट को इनवाइट किया है उनको आप बहुत अच्छे से जानते हैं और वो है इस प्रोग्राम के होस्ट जो कि है Shubhankar भट्टाचार्य जी खुद। Shubhankar भट्टाचार्य जी को आप खाली इस शो में ही नहीं देखते हैं, बल्कि कई राष्ट्रीय चैनल्स में वो एक प्रवक्ता है। Political and apolitical different topics में आप उन्हें एक वक्ता के ओर से देख पाते हैं। तो क्यों ना हम आज उन्हीं से बात करते हैं कि कम्युनिकेशन की ज़रूरत क्या है, क्या Art of communication हमें सीखना चाहिए कि नहीं सीखना चाहिए। तो let's welcome Shubhankar Bhattacharya on our show. Shubhankar ji, आपका स्वागत है आपके ही खुद के शो में career couch with Shubhankar.
बहुत बहुत धन्यवाद शिमुल, आपने मेरे इस शो में आपने इतनी अच्छे तरीके से मेरा स्वागत किया और आशा करता हूँ मेरे सारे दर्शक आज इस एपिसोड का भरपूर मजा लेंगे। आज का आनंद इसलिए आएगा क्योंकि हम लोग बातचीत करेंगे वार्तालाप के ऊपर।
जी हाँ, बिल्कुल। तो Shubhankar जी, जितना हम आपको जानते हैं, बहुत साल से आप राष्ट्रीय चैनल्स में एज अ प्रवक्ता तो है ही, लेकिन स्कूल्स और कॉलेजेस में, national and international schools and universities में भी आप जाते हैं स्टूडेंट्स के सेशंस लेने के लिए, डिफरेंट मोटिवेशनल टॉपिक्स पे आप बात करते हैं। तो आज मेरे ख्याल से स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा आपसे सीख पाएंगे कि कम्युनिकेशन का नीड क्या है, क्या वाकई में ज़रूरत है कम्युनिकेशन को सीखना।
शिमुल, ये एक बहुत अच्छा टॉपिक है। जैसे आपने अभी कहा कि क्या कम्युनिकेशन वाकई सीखने की चीज़ है, क्योंकि जब से हम पैदा होते हैं हम एक ही चीज़ करते हैं, वो है संवाद, एक दूसरे से वार्तालाप। एक बच्चा भी जो है सुन सुन के माँ बोलना सीखता है, पा पहले मुंह से निकलता है, फिर पता चलता है अच्छा उसको दो बार बोलना है तो पापा हो जाता है। तो ये जो छोटे-छोटे टेक्निक्स हैं ये हमारा इवोल्यूशन का एक हिस्सा है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए, जो हमारा जो संवाद है, आप अगर हमारे पूर्वजों के समय से देख लीजिए तो संवाद में हमेशा एक तब्दीली आती गई।
जी।
कहते हैं कि भाषा जो है हर 10 किलोमीटर पर भाषा थोड़ी ना थोड़ी बदलाव आती जाती है।
जी बिल्कुल।
और इस तरीके से आप अगर ज्योग्राफिकली अगर आप देखें तो आप जैसे जैसे ट्रैवल करते हैं, आप हिंदी अपनी सिर्फ एक हिंदी में देख लीजिए तो उसकी बोली में एक परिवर्तन आ जाता है।
जी।
ये परिवर्तन क्यों आता है, सोचा हम लोगों ने कैसे करके ये जो माध्यम है एक हिंदी परिवर्तित होते होते भोजपुरी तक में कैसे तब्दील हो जाता है।
जी बिल्कुल।
देखिए, जो हमारी जो खड़ी बोली है, अब जब हम खड़ी बोली बोलते तो ऐसा थोड़ी था कि उसको खड़े होकर बोला जाता था। <laughs> खड़ी बोली कहते थे क्योंकि बहुत स्ट्रेट लैंग्वेज होता था, लैंग्वेज ऑफ द हार्ट कहते थे। जो बात आती थी, जो संवाद होता था, उसमें मैसेज जो है वो सीधे सीधे आप तक पहुंचती थी। तो दैट इज वाई ये जो पूरा जो संवाद का जो एक सिस्टम जो बना, चाहे वो किसी भी भाषा में हो, उसका एक साइंटिफिक एक इवोल्यूशन रहा अपनी जगह। अब बात है कि सीखना क्या अनिवार्य है, इसकी जरूरत क्या है? जरूरत इसलिए है क्योंकि जब आप मोटिवेशन की बात करते हैं, स्ट्रेस की बात करते हैं, हमारी जिंदगी में आम दिनचर्या में अगर आप थोड़ी देर के लिए मूक हो जाएं, यानी अगर आप चुप हो जाएं, आप अपना अप, अपने आप को बिल्कुल शट डाउन कर लें, जुबान बंद कर लें, न लिखें, तो आपको समझ में आएगा कि कहीं ना कहीं आप अंदर से भरते चले आ रहे हैं। वो जो आपके अंदर जो तड़प होती है कुछ ना कुछ एक्सप्रेस करने की, क्योंकि हम आदी हो चुके हैं। जब से हम इंसान होकर पैदा हुए हैं शिमुल, तब से एक चीज हुई है कि हम अपनी बात को पहुंचाएं। दर्द हो रहा है तो माँ को बताएंगे, कोई चीज चाहिए होता है तो पिता के पास जाएंगे। तो ये हमारी जरूरतों का ही सिर्फ हिस्सा नहीं है, ये हमारा एक तरीके से आ, हमारे को जीवित रहने का एक एहसास देता है।
जी हाँ, बिल्कुल। हम्म।
तो इसलिए संवाद बहुत अनिवार्य है।
बिल्कुल। और अगर मैं बहुत ही छोटी सी एक एग्जांपल लूँ, जब हम लोग सेशंस लेने जाते हैं, मतलब आप स्टूडेंट से वार्तालाप करने जाते हैं, आप ही के ऊपर कोई भी अगर आपके विषय में बात हम करें, हम अगर सिंपल सा आपसे इतना पूछते अपने विषय में बताओ, तो उसमें भी आप लोग कतराते हैं, है ना?
सही बात है। होता क्या है कि ये कई सेशंस में हम लोग गए, हम लोग साथ में भी हम लोगों ने कुछ सेशंस किए शिमुल, और उसमें हम लोगों ने देखा कि जिन स्कूल्स कॉलेजेस में जाके जब हम लोगों ने बच्चों से बात करने की कोशिश की, तो एक कहते हैं ना आइस ब्रेकर, यानी खुद से एक संवाद की शुरुआत करना।
यस।
ये जानते हैं ज्यादातर कई जगह इंटरव्यूज में भी ये होता है, जब जो इंटरव्यूअर होते हैं वो चुप हो जाते हैं और वो चुपचाप देखते रहते हैं कि जो जिसका इंटरव्यू ले रहे हैं, जो कैंडिडेट है, उसकी तरफ वो देखते रहते हैं, वो कैसे इनिशिएट करते हैं, how does he ice break, वो वो कैसे करके आता है, वो अपने से संवाद कैसे शुरू कर रहा है।
जी। वो कैसे इनिशिएट करते हैं। यस।
तो बात यहां से शुरू होती है कि क्या आपके अंदर वो कला है, एक संवाद को शुरू करने की कला है कि नहीं है।
बिल्कुल। और मेरे हिसाब से इससे पढ़ाकू बच्चे से कोई लेना देना नहीं है।
नहीं, इसमें आप इसको आम जिंदगी से पहले लीजिए, अभी पढ़ाई से हम लोग दूर बात कर रहे हैं।
एग्जैक्टली। एग्जैक्टली।
देखिए, आप एक पार्टी में जाते हैं, आप किसी से मुलाकात करते हैं, तो जो पहली बार आप मुझके कहते हैं हेलो हाय, अच्छा पहली बार किसी से मिल रहे हैं, नमस्कार जी, तो वो जो नमस्कार आपने शुरुआत किया, आपने एक तरफ आपने मुस्कुरा के देखा, आपके आंखें मिली, आपका संवाद वहीं से शुरुआत हो गई। आपकी उस हल्की सी मुस्कुराहट, उस नमस्कार कहने से पहले ही आपकी जो आंखें जो मिली, जो टकराई, जिन्होंने उधर से कही, वहीं से आपका संवाद शुरू होता है।
जी हाँ।
और वहां से सामने वाला आपको अडेप्ट करना शुरू करता है, अच्छा फला व्यक्ति मुझे इससे परिचय करा रहा है। तो पहले तो उस व्यक्ति का जो आचरण है, उस व्यक्ति का जो प्रभाव है, वो उस इमेज सेटिंग में काम आता है। अब यहाँ पे एक छोटी सी बात होती है, जब आप वो जो नमस्कार करते हैं और फिर आपसे जो पहली जो आप बोली बोलते हैं, जिस भाषा में आप सामने वाले से मुलाकात करते हैं, कुछ लोग होते हैं हंसते खेलते मजाक करके साथ में मिलते हैं, तो तुरंत एक बात आ जाती है कि मजाकिया है। या किसी ने आपको बोल दिया कि सामने सामने मिले और सीधे आपको एक हेलो करके तुरंत दूसरी तरफ, तो दिमाग में आ जाता है अरे हम लोग पिक्चर बनाने लगते हैं, हम लोग जजमेंटल हो जाते हैं। अच्छा ये व्यक्ति जो है थोड़ा अकड़ू है, ये हमसे मुलाकात नहीं करना चाहता, हमसे बात नहीं करना चाहता, बेमने होकर बात कर रहा है। तो ये बातें जो है फर्क डालती हैं।
और ये बहुत आसानी से समझ में आ जाता है, जितना हम लोग बचपन से बोलते थे ना कि does first impression matter.
हाँ, the first impression is the last impression, ये कहा जाता था। यानी पहली बार में जो आप सामने वाले को उसके ऊपर जो छवि आप उसके आंखों में बना ले जाते हैं, वो बहुत दिनों तक बनी रहती है।
Yes. And I think it does matter, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल शिमुल, ये बिल्कुल मैटर करता है। आप सोचिए, आप एक इंटरव्यू के कक्ष में घुस घुस रहे हैं।
जी।
चलिए हम थोड़ी देर के लिए career और दोनों को मिला के, क्योंकि शो career couch का है और देखने वाले आपके स्टूडेंट ज्यादा हैं, तो हम career को इसके साथ मिक्स करते हैं।
बिल्कुल।
सोचिए आप एक इंटरव्यू के आपसे दरवाजे पे खड़े हुए, द मोमेंट इंटर जो पैनलिस्ट हैं वो आपको कहते हैं ओके कम इन, जैसे ही कम इन बोला, वहां से जो कैंडिडेट अंदर आया, मे आई कम इन, उसने जो अंदर जो घुस के उसने सबकी तरफ देखा, क्या उसने आई कांटेक्ट बनाया कि नहीं बनाया, इंटरव्यूअर हर कुछ नोटिस कर रहा होता है, जो पैनलिस्ट होते हैं वो सब कुछ नोट कर रहे होते हैं।
जी।
उनके पास ये हर चीज रहता है कि उसने कैसे देखा, उसका वो जो पॉस्चर है खड़े होने का, वही मैंने आपको कहा, देखिए सामाजिक आप जिंदगी को देख लीजिए तो आपको career से जुड़ी हुई चीजें अलग नहीं दिखाई देंगी।
एग्जैक्टली।
एक सामाजिक वातावरण में भी आप ये चीज करते हैं, आप एक पार्टी में गए किसी से, आप सबसे पहले क्या देखते हैं, वो आदमी दिख कैसा रहा है, वो कैसे करके खड़ा हो रहा है, खड़ी हो रही है, किस तरीके से उसका पोस्चर है, कैसे उन्होंने हंस के आपको जो है आपसे कम्युनिकेट किया, ये सारी बातें वहां से जो है शुरुआत हो जाती है।
Yes.
जो फर्स्ट एड्रेस होता है, गुड मॉर्निंग सर, और एक मैं कह दूं गुड मॉर्निंग सर, मैं कम इन, बात करने का अपना अपना तरीका है, अपना अपना लहजा है, लेकिन ये लहजा बता देता है कि आपका व्यक्तित्व कैसा है, वो उसको परिभाषित कर देता है पहले ही।
यस। चाहे आप जितना भी नॉलेज रखें अपने सब्जेक्ट में, लेकिन किस हिसाब से आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, क्योंकि बाकी टॉपिक्स तो बाद में है, सबसे पहले अपने आप को एड्रेस करना होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। एग्जैक्टली,
आई थिंक उसी से आपका Art of communication स्टार्ट हो जाता है।
बिल्कुल, इसी को हम लोग आइस ब्रेकर कहते हैं।
यस।
आइस ब्रेकर वहीं से शुरुआत होती है जहां पे एक संवाद अपना पहला चरण पे पांव रखता है।
जी।
अब आप किसी से पहली बार आपने संवाद किया, आपने उसके पास छवि बनाई, आपने नमस्ते कर लिया। कुछ लोगों के आचरण में होता है, अभी आपने जैसे बताया कि विद्या को दिखाने का तरीका, अब हमारे देश में, मतलब मैं इसको विडंबना ही कहूंगा कि देखिए क्या है कि अगर अपने आप को पढ़ा लिखा दिखाया जाता है तो एक कॉमन जेस्चर है कि इंग्लिश में लोग शुरुआत हो जाते हैं, तुरंत जो है तुरंत आ जाएंगे हेलो माइसेल्फ दिस.
हम्म।
क्यों? क्या आप अगर अपने भाषा में बात करते हैं या हिंदी में बात बोल, बो, जी हाँ, क्या आप अगर हिंदी में बोले तो क्या आप कम शिक्षित दिखाई देंगे?
नमस्कार से अगर शुरुआत करें।
ये गलत है सोचना।
नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। हाँ।
और अगर इसको आप एक बहुत सिंपल से एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो कौन बनेगा करोड़पति?
जी।
अमिताभ बच्चन वो आपके सामने आते हैं, वो व्यक्तित्व, वो अपने आप को कैसे परिभाषित करते हैं, देखते हैं वो, वो शुद्ध हिंदी में बातचीत कर रहे हैं और उनकी जो हिंदी होती है वो इतनी, और जिस शैली में वो बात करते हैं वो इतना प्रभावशाली होता है।
बिल्कुल।
कितने लोगों ने केबीसी चलाने की कोशिश की, लेकिन आज भी अमिताभ बच्चन को आप केबीसी से रिलेट करते हैं। जैसे ही केबीसी का नाम आता है तो आप अमिताभ बच्चन को सोचते हैं, और अमिताभ बच्चन से रिलेट कोई बात आती है तो केबीसी का भी एक चेहरा बन के आ जाता है।
अमिताभ बच्चन। बिल्कुल।
यही एक बात है, जब आप किसी चीज के साथ जुड़ते हैं, आपका जो वार्तालाप करने की जो कला है वो आपके नाम के साथ-साथ लोगों के आंखों में जो है पिक्चर बनाने में वो कामयाब होने लग जाता है। तो समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं आपने सफलता की तरफ जो सीढ़ी की जो पहला जो कदम है उसके ऊपर आपने पांव रख दिया।
बिल्कुल। तो Shubhankar जी, जैसे कि आप अभी समझा रहे थे कि किस हिसाब से आई कांटेक्ट हमें बना के रखना चाहिए, किस हिसाब से दरवाजे से अंदर आते या फिर नॉर्मल आप किसी अ, जगह पे किसी पार्टी में भी गए तो किस हिसाब से आप अपने आप को प्रोजेक्ट करते हैं, तो ये रिलेट करता है आई थिंक एक्सप्रेशंस के ऊपर, राइट?
बिल्कुल सही बात शिमुल, ये बहुत अच्छी बात कही आपने। एक्सप्रेशन, अ, अभी मैंने आपको बताया, जैसे भी आपको एक वो एग्जाम्पल दिया, भाई अगर मैं टीवी पे बात कर रहा हूँ, आपसे बात करते समय मैं ऐसे भी तो कर सकता हूँ, हाँ जी मैं Shubhankar भट्टाचार्य, आज आपसे मैं ऐसे बात करने आया हूँ, आप जो है, आप कितनी देर तक मुझे सुनेंगे?
जी। <laughs>
आप मुझे सुनना पसंद नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे।
एक समय पे आप बोर हो जाएंगे, आप चैनल बदल डालेंगे। खैर चैनल आप अभी भी बदल सकते हैं, <laughs> लेकिन ऐसा करिएगा नहीं, क्योंकि आगे आने वाले जो अभी आपको मैं कुछ बताने वाला हूँ वो आपकी जिंदगी में एक बड़ा मोड़ ला सकती है, एक बड़ा बदलाव ला सकती है।
<laughs>
अब एक छोटी सी बात,
जी।
जब आप एक्सप्रेशन की बात करते हैं उसमें एक बहुत बड़ी चीज आती है, हाथ।
यस, वेरी या बिकॉज़ वी डोंट नो कि इस इस हाथ को लेके हम क्या करें, ऐसे करें।
हाथ का क्या करें? हाँ, आप देखते होंगे बहुत लोग फिजेट करते हैं, कभी यूं करके खड़े हो जाएंगे, कभी जेब में हाथ डाल रहे हैं, कभी यूं कर रहे हैं। करना क्या है हाथ को लेके, है ना?
बहुत सही पॉइंट आपने बोला।
अच्छा, और इससे ज्यादा डर क्या होता है जब आप किसी फॉर्मल इंटरव्यू में हैं या आप कहीं पे ऐसी जगह बैठे हैं जहां पे आपको अपना कोई ऑफिशियल प्रेजेंटेशन देना है।
नहीं, अगर मैं स्टूडेंट्स के लैंग्वेज से बात करूँ तो कॉन्टेक्स्ट से बात करूँ तो आई थिंक अगर बच्चा स्टेज पे होता है तो सामने माइक है लेकिन हाथ को क्या करे?
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए देखिए जब हम मास कम्युनिकेशन कहते हैं ना, मास कम्युनिकेशन का मतलब होता है वो एक और टॉपिक है शमूल। पहले हम लोग इसको एक हम वन टू वन के में अगर मैं एनालिसिस करूं, हाँ
जी। नहीं, बिल्कुल मैं इस टॉपिक पे वो बाद में बात करूँगी अ, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं एक्सप्रेशंस के ऊपर।
जी, तो मासकॉम की एक्सप्रेशंस अलग हो जाती हैं और एक होता है जो अब आप व्यक्तिगत किसी संवाद में रहते हैं तो उस समय आपको क्या करना चाहिए। अगर मैं यहाँ पे अपना हाथ फिक्स करके मैं एक तरीके से बात करूं तो आप कहेंगे ये व्यक्ति शिथिल हो गया है, यानी कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा जड़ित दिखाई दे रहा है और ऐसा नहीं दिखना चाहिए।
हम्म।
देखिए समस्या क्या है, बात ये होती है कि हमारे जो पार्ट्स हैं, ऑर्गन्स हैं, वो भी बहुत एक्सप्रेसिव हैं।
यस।
अगर आपको डर लगता है तो आपका दिल बहुत जोर से धड़कता है, भले ही लोगों को ना दिखता हो।
बिल्कुल। नहीं नहीं, बिल्कुल, कभी-कभी बोलते हैं ना आपकी आंखें बोलती है।
आप, हाँ, अगर आप डर जाते हैं तो आपकी आंखें जो हैं वो बड़ी हो जाती हैं, दिखता है आपके चेहरे पे डर, आपका रंग फीका पड़ जाता है।
जी हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
तो आपकी बॉडी एक्चुअली कंटिन्यूअसली कम्युनिकेट करती है।
करती है।
ये आपके जो शरीर की रचना है वो उसी तरीके से की गई है, प्रकृति ने आपको ऐसे बनाया है। अभी अगर मैं कहूं कि मैं जबरदस्ती कुछ कर रहा हूं या मैं अपने हाथ को हिला रहा हूं, नहीं, ये हो सकता है ये मेरी अपनी आदत बन चुकी है बात करते करते कि हाथ को हम कैसे करके हिलाते हैं, उसकी पोजीशंस कैसे होनी चाहिए, ये हम, लेकिन अगर हम उसको ओवर भी करें तो भी वो गलत है।
बिल्कुल।
अब आती है बात दोस्तों, ये बहुत जरूरी है, जब हम लोगों से संवाद करते हैं तो ये देखना पड़ता है कि संवाद कर किससे रहे हैं, क्या वो व्यक्ति आपसे बड़ा है, तो तब कुछ एक्सप्रेशंस जो नहीं होने चाहिए उसके प्रति आपको ख्याल रखना पड़ता है। जैसे शिष्टाचार के अनुसार किसी के ऊपर उंगली से इंगित करना, इसको गलत माना गया है। इसको अशिष्ट व्यवहार में इसलिए माना गया है क्योंकि हम लोग मानते हैं कि किसी की तरफ अगर हम उंगली दिखा रहे हैं तो उसको हम कहीं ना कहीं पॉइंट आउट कर रहे हैं, उसकी इंडिविजुअलिटी को हम जो है हर्ट कर रहे हैं, उसकी शख्सियत को हम चैलेंज कर रहे हैं, और वो नहीं करना चाहिए।
चैलेंज कर रहे हैं।
उससे होता क्या है, जो आपसे बड़ा है वो अपने आप को कहीं ना कहीं अपमानित महसूस करता है। हो सकता है बहुत लोगों में ऐसी कुछ मुद्रा दोष हो जाती है जो ना चाहते हुए भी कर जाते हैं। यही से जो है आपसी भेदभाव की भी जो है परेशानी आती है। देखिए, जब हम कम्युनिकेशन की बात करते हैं ना, तो आप देखेंगे कि जो आपसी संबंध है, ये जरूरी नहीं कि सिर्फ हम स्टूडेंट के संदर्भ में बात करें या प्रोफेशनल के संदर्भ में बात करें। आप एक घरेलू उसमें देखिए, जब आप एक घरेलू वातावरण में होते हैं तो आपको पता चलता है पति पत्नी में जो है लड़ाई हो जाती है, भाई बहन में लड़ाई हो जाती है, माता पिता के साथ बच्चे का लड़ाई हो जाती है, माता पिता में आपसी हुआ तो उसमें बच्चे रिएक्ट कर जाते हैं।
भाई बहन में हो जा रही है। बिल्कुल।
ये सारी जो चीजें हैं उसी से एक वातावरण तैयार होता है।
जी बिल्कुल।
और वहां पे देखिए, अगर हम अपने व्यक्तित्व में, व्यक्तित्व किस चीज से बनता है? व्यवहार से।
व्यवहार से।
अगर हमारा व्यवहार सबटल हो जाए, कहीं ना कहीं हम विनम्र हो जाएं, तो बहुत बड़ी-बड़ी लड़ाइयां जो हैं उसको हम टाल सकते हैं।
बिल्कुल।
और ये जो बड़े-बड़े जो परेशानियां, घरेलू परेशानियां आती हैं, उसको थोड़े समझ के साथ, जब हम लोग कहते हैं ना समझ के साथ बात करो, बड़े हमेशा कहते हैं अरे आपसी तनाव को अगर दूर रखना है तो समझ के साथ एक दूसरे से बात करिए। ये समझ है क्या? समझ यही है कि आप थोड़ा सा सतर्क रहें कि कहीं आपके व्यवहार, आपके जो जिस तरीके से मैंने बताया ना, एक्सप्रेशन क्या होता है, कभी-कभी एक्सप्रेशन के द्वारा एक अच्छी बात भी वो गलत लगने लग जाती है,
बिल्कुल, बिल्कुल।
राइट। वो जैसे कि मैंने आपसे कहा, एक बात को बोली गई, मारो मत जाने दो, और मारो मत जाने दो, शब्द वही है, मारो मत जाने दो, वही चार शब्द, लेकिन एक कॉमा, या बोलते समय तो आप कॉमा नहीं देख रहे हैं, वो जो एक गैप आया, मारो मत जाने दो और मारो मत जाने दो, तो पूरा पूरा जो उसके जो मायने होते हैं वो बदल जाता है।
यस।
और जानते हैं इसी वजह से हमारे आम जिंदगी में हम लोग आपसी झगड़े में, तनाव में इसीलिए पड़ जाते हैं, क्योंकि कभी-कभी बोला कुछ जाता है, हम समझ कुछ और लेते हैं और उसके बाद हम प्रतिक्रिया पहले दे डालते हैं। यहीं से होती है तनाव की शुरुआत।
जी, Shubhankar जी, अब मेरा आपसे एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत समय ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स जब बात करते हैं, तो बात करते-करते वो कहीं खो जाते हैं और अपने ही या फिर ऐसा भी होता है कि ओवर हो जाता है कोई भी टॉपिक पे जब वो बात करते हैं तो they get lost in their own topic, है ना?
हम्म जी।
तो इसमें आप बच्चों को कैसे ट्रेन करेंगे?
देखिए शिमुल, क्योंकि बात संचार की है, बात संवाद की है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले तो बच्चों को आज अलग रख देते हैं, क्योंकि संवाद तो हम आपके लिए, हमारे लिए, सबके लिए इसमें अनिवार्यता है ही है।
<laughs> ओके। <laughs> नहीं, मेरे लिए बच्चे सभी लोग हो जाते हैं, इसीलिए मैं बच्चा बोल रही हूँ, बट प्रोफे
तो नहीं नहीं, मैं बिल्कुल मैं समझ सकता हूँ। देखिए यही बात होती है, आपने देखा ना, इन्होंने तुरंत कहा कि जो जो हमारे दर्शक हैं तो हम सभी को जो है बच्चा मान लेते हैं। बताइए। खैर तो अ, अगर माताश्री आपकी अगर आदेश हो तो हम लोग आगे बढ़े। तो आज हम लोग बात कर रहे थे कि अभी बात हो रही है कि संवाद को अगर, जैसे आपने कहा कि एब्सेंट माइंडेडनेस, यानी कुछ बात करते करते हम कुछ में आ गए, इसका कारण क्या होता है? इसका कारण ये होता है कि हो सकता है आप जो विषय में बात कर रहे हैं उसके विषय में आपका इंटरेस्ट नहीं है, आप वो बातचीत सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बातचीत करना है, talking for the sake of talking, क्योंकि हमें कम्युनिकेट करना है, मुझे बातचीत करनी है, इसलिए मैं कर रहा हूं।
हम्म, very true.
और ये ज्यादातर लोगों में ये दिक्कत होती है। स्पेशली मैं आपको बता दूं, जो पुराने शहर होते थे, ये अड्डा शब्द आपने सुना होगा, ये अड्डा होता क्या था?
हाँ जी, बिल्कुल।
एक चाय की दुकान में एक बेंच पड़ी होती थी, लोग चाय लेके आराम से जो है कुछ समय बिताना चाहते थे, तो उस समय कोई सेंस नहीं होता था।
यस।
सचिन तेंदुलकर आज थोड़ा अगर पांव बाहर निकाल के अगर खेला होता शॉट तो यार आउट नहीं होता।
टपरी पे चर्चा।
जिंदगी में खुद ने कभी बैट नहीं पकड़ा होगा, लेकिन सचिन तेंदुलकर कैसे खेलेगा उसके ऊपर एक चाय की दुकान में चर्चा हो जाती है।
बिल्कुल।
तो अब साहब ये भी संवाद है, बस बात यह है कि इन संवाद में इसमें आपकी कोई प्रतिक्रिया हो नहीं सकती, क्योंकि इसमें क्या है कि कोई जो कंटेंट है उस कंटेंट का कोई उद्देश्य नहीं है, कोई उसका कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है, आप उसे कुछ हासिल नहीं कर सकते।
जी। जी।
तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या है। अब बात है कि उसको हम सुधारे कैसे, एब्सेंट माइंडेडनेस को कैसे दूर रखें। टॉपिक कहीं से कहीं पहुँच गया, टॉपिक कहीं से कहीं इसलिए पहुँचा क्योंकि जिस टॉपिक पे आप बात कर रहे थे उसमें आपका कंटेंट बहुत कम था। यहीं से एक बहुत जरूरी बात मैटर होता है कि तर्क कब कुतर्क बन जाता है।
बिल्कुल।
ज्यादातर समय घरेलू जो लड़ाइयाँ होती हैं, जो समस्याएँ होती हैं, यहाँ तक कि अपने ऑफिशियल कुछ समस्याएँ होती हैं, वो इसी वजह से होती है क्योंकि तर्क कुतर्क बन जाता है, आर्ग्यूमेंट।
आर्ग्यूमेंट बन जाता है।
ये तर्क कुतर्क कब बन गया? तर्क उसको कहते हैं जब आपका जो संवाद है, आपके पास जो कंटेंट हो जिसको लेके आप अपनी बात को रखना चाहते हैं, उसमें फैक्ट्स हो, उसमें फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ आप जब बात करते हैं तो, तो तर्क है।
जी।
लेकिन जब आपके पास तार्किक विषय की कमी होती है, यानी आपके पास कंटेंट में फैक्ट्स एंड फिगर्स मिसिंग होता है, तो कुतर्क हो जाता है। यानी उस समय आप सिर्फ एक बात को सिर्फ रखने की कोशिश कर रहे हैं, उसको आप फोर्सफुली मनवा रहे हैं, जबकि आपके पास खुद उसका कोई लॉजिकल रीजंस आपके पास खुद उपलब्ध नहीं है। और ज्यादातर जिंदगी में, आम जिंदगी में, प्रोफेशनल लाइफ में, फैमिली लाइफ में परेशानियाँ इसी वजह से आती हैं क्योंकि जब हम आपसी लड़ाई में तर्क शुरू करते हैं, उस समय कब वो कुतर्क में तब्दील हो जाता है पता नहीं चलता, आवाजें जोर होने लग जाती हैं। जब टीवी के भी डिबेट देखते हैं ना, और उसमें जब तेज से जब तर्क होता है तो वो तर्क नहीं होता दोस्तों, कुतर्क होता है। क्योंकि जो व्यक्ति चिल्ला रहा है वो उस बात को वहाँ पे साबित करने की कोशिश कर रहा है जो बात वहाँ पे है ही नहीं।
जी हाँ, हम आम तौर पे ये देखते हैं डिबेट्स में।
बिल्कुल। तो ये है सबसे बड़ी समस्या। तो ज्यादातर कोशिश ये करनी चाहिए कि जब आप किसी बात पर या तो आप तब बोलें जब आपके पास उसके फैक्ट्स एंड फिगर्स प्रॉपरली मौजूद हो, और अगर ना हो कोशिश करें उस विषय को टाल जाएँ।
जी। Shubhankar जी, आज मैं आपसे एक कम्युनिकेशन से रिलेटेड ही अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछने वाली हूँ वो है फॉर्मल एंड इनफॉर्मल कम्युनिकेशन।
जी।
तो formal and informal communication, I think आम जिंदगी में इसका मतलब, इसका परिभाषा नहीं समझ में आता है। जब फॉर्मल ज़रूरत होता है तब इनफॉर्मल डिस्कशन हो जाता है, और जब इनफॉर्मल होता है तब बहुत ही फॉर्मल तरीके से स्टूडेंट्स या प्रोफेशनल इस टॉपिक पे, you know, communication पे बात करते हैं। तो आप इस भाषा में, इस विषय में क्या बोलना चाहते हैं?
और शिमुल, मेरे ख्याल से जो बात आप रखना चाहती हैं वो ये है कि आ, क्या ऑफिशियल कम्युनिकेशन कुछ ऐसा हो सकता है या फॉर्मल कम्युनिकेशन या इनफॉर्मल जो आप बात कर रही हैं। देखिए, जो व्यावसायिक जो संवाद होता है या व्यवहारिक संवाद होता है, वो अव्यवहारिक संवाद से मेरे ख्याल से, सच बात कहूँ, मुझे तो ये बात समझ में नहीं आती कि अव्यवहारिक संवाद होता क्या है।
क्या आप अगर मेरे से अगर आप रिलेटेड हैं किसी तरीके से, आ, मैं अगर अपने संतान से बात करता हूँ या अपने माता-पिता से बात करता हूँ, तो क्या मुझे ये अधिकार है कि मैं वहाँ पे व्यवहारिकता को इस्तेमाल ना करूँ? एक तो ये बड़ी गलत चीज़ है।
जी।
मैंने कई घरों में देखा है, वहाँ बच्चों से तू करके बात करेंगे और बड़ों से आप करके बात करेंगे।
एग्जैक्टली।
मैं ये बात आज भी नहीं समझ पाता हूँ, क्या हम, मैंने कई घरों में देखा है बच्चों से भी आप करके बात किया जाता है।
बिल्कुल।
खूबसूरती है साहब, ऐसी बात नहीं है कि मैं उन घरों को मैं खराब कह रहा हूं या मैं इसकी आलोचना कर रहा हूं कि तू करके बात जो कर रहे हैं, क्योंकि मैं मानता हूं कि देखिए जो हमारे गांव साइड की जो भाषा है वो अलग रही है। उसमें ऐसा नहीं है कि वो किसी को अपमान के आ, मन में लिए किसी से बातचीत कर रहे होते, बल्कि ये उनकी अपने सिस्टम में ढल चुका होता है, ये उनकी अपनी शैली है। तो हम किसी शैली को हम आलोचना नहीं कर सकते।
जी।
लेकिन साथ ही साथ एक बात जरूर कहेंगे कि जब व्यवहारिकता की बात हम करते हैं उस समय मेरे हिसाब से हर संवाद में व्यवहारिकता होनी चाहिए।
जी हाँ।
अगर व्यवहारिकता होती है तो उसमें अच्छी बात क्या होती है कि पहली बात तो आपकी शैली में एक अपने आप में एक चमक आ जाती है। आपकी शैली में जिसको कहते हैं ना कि आपके अंदर अगर कल्चर है, so you will be having वो एक एक पॉलिश्ड वो रहेगा, जिसको फिटनेस कहते हैं ना, वो फिटनेस आपके अंदर दिखाई देगा। अच्छा, मैं कभी कभी सोचता हूँ, सोचिए इस बात को, मैं एक थोड़ा सा एग्जाम्पल के तौर पे दे रहा हूं। अगर आप एक नाटक देखने जाते हैं तो वहां पे अगर आप वेशभूषा को अगर हटा दिया जाए तो वेशभूषा के अलावा, राइट, आप कैसे समझेंगे कि फला राजा है या ये सिपाही है या ये गांव से आया हुआ व्यक्ति है, ये प्रजा है, कैसे समझते होंगे?
जी। आई थिंक बॉडी लैंग्वेज से किस हिसाब से वो एक्ट कर रहे हैं।
एग्जैक्टली, बॉडी लैंग्वेज, एक राजा का चलने का तरीका, बैठने का तरीका, उठने का तरीका, बोलने का तरीका, वो अलग होगा।
यस।
जो मंत्री होगा उसमें थोड़ा सा झुकाव होगा, बार बार राजा के सामने झुक रहा होगा, उसमें हर चीज को रखने की जो है वो विनती के तौर पे रख रहा होगा। तो उसकी बोली में, उसके चाल चलन में, उसके देखने के अंदाज से आप पता कर सकते हैं अच्छा ये राजा नहीं है।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये तो होता है। यही चीज अब आप एक कॉलेज के उसमें पहुंच जाइए, स्कूल में चले जाइए, जब एक टीचर स्टूडेंट से बात करते हैं तो उनका जो संवाद होता है आपस का, उसमें आपने देखा होगा कि उनकी जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो टीचर की होती है।
जी। यस।
लेकिन उसी समय अगर एक प्रिंसिपल आते हैं तो बॉडी लैंग्वेज अलग होती है, और उसी समय जो बच्चों की भी जो अलर्टनेस होती है, जो बॉडी लैंग्वेज होती है, वो चेंज हो जाती है।
उनकी अलग बॉडी लैंग्वेज। जी।
क्या सोचा है आपने क्यों?
अलग हो जाती है।
वो इसलिए क्योंकि एक टीचर से उनकी रोज मुलाकात हो रही है और वो उनके रोजाना जिंदगी के एक हिस्सा बन चुके हैं।
तो वो जितना खुले होंगे अपने टीचर के साथ, उतना खुल के बर्ताव करेंगे टीचर से। लेकिन उनसे प्रिंसिपल की मुलाकात कितनी हो पाती है?
जी।
हो सकता है हफ्ते में एक बार, कभी-कभी महीने में एक बार।
जी।
वो व्यक्ति जब आता है और आपको पता होता है कि हमारे यहाँ जो सर्वोच्च जो अथॉरिटी है वो प्रिंसिपल है, तो उनके पद की गरिमा को रखते हुए जब आप उनके साथ जब जो आचरण करते हैं, उस उसमें आप में बदलाव आ जाता है।
हम्म।
आप वहां पे तुरंत तटस्थ हो जाते हैं, आप अटेंटिव ज्यादा हो जाते हैं और सब आप देखेंगे पिन ड्रॉप साइलेंस हो जाता है और सब लोग डिसिप्लिन हो जाते हैं।
हाँ। क्लास में पिन ड्रॉप साइलेंस।
और जब मोमेंट वो बाहर गए, और अगर आप टीचर से बहुत, आजकल तो टीचर से बहुत ज्यादा दोस्ताना रवैया हो जाता है, आप देखें फिर जो हो हा और वो शुरुआत हो जाती है। तो अब आप क्या कहेंगे, क्या इसमें टीचर की गलती रही है? क्या टीचर गलत है कि वो अपना प्रभाव बच्चे में इतना नहीं रख पाए कि वो डिसिप्लिन हो?
जी।
नहीं, यहीं पे बात आती है और ये बात टीचर्स के लिए बहुत जरूरी है। अगर आपके बच्चे आपसे खुले हुए हैं तो खुश होइए कि जनाब वो आपको अपनी जिंदगी में जगह दे रहे हैं।
जी।
यही चीज माता-पिता को भी सोचनी चाहिए। जब आप कहते हैं ना कि मेरा बच्चा मुझसे कुछ छुपा रहा है, तो आपको ये प्रश्न अपने आप से पूछना चाहिए, क्या वाकई मैंने अपने बच्चे को उतनी जगह दी कि जहां पे वो अपनी पूरी बात मुझ तक रख सके? एक बच्चा जब तक टेंथ से ट्वेल्थ तक आता है, ये जो उसका जो ट्रांजिशन है ना, टीनेज टू वो जो ट्वेंटीज में आएगा, ये जो मैच्योरिटी तक का जो ट्रांजैक्शन ट्रांजिशन है, ये ट्रांजिशन पीरियड उनके लिए भी उतना ही कठिन है जितना आपको फेस करने के लिए है।
बिल्कुल।
और तब जब वो बात नहीं रख पाते हैं तो आप उनको क्रांतिकारी सोचते हैं, अरे ये तो मेरे से लड़ गया, अरे ये तो मुझे कुछ जवाब ही नहीं देता, देखो मेरा बेटा मुझे अवॉइड करता है। जनाब वो आपको अवॉइड नहीं कर रहा है, वो सिर्फ अपनी बात को आपके समक्ष रखने के लिए तमाम तरीके ढूंढ रहा है, अपनी बात को मनवाने के तरीके ढूंढ रहा है और शायद ढूंढ नहीं पा रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं शायद आप उसकी जिंदगी में प्रिंसिपल बन जा रहे हैं, आप उसकी रोजमर्रा की जिंदगी में शामिल नहीं हो पा रहे हैं। तो बच्चों को उस तरीके से शामिल करिए जहां बच्चा आपके साथ खुला हो, कुछ भी बात आपके सामने रख सके, ये बहुत जरूरी है।
बिल्कुल, और मैं इस टाइम इसी टॉपिक पे पेरेंट्स के साथ और स्टूडेंट्स के साथ भी बात करना चाहती हूँ, क्योंकि इस समय एडमिशन्स टाइम है और हम लोग जो है स्टूडेंट्स को और पेरेंट्स को देखते हैं कि कुछ पेरेंट्स बहुत ही फ्रेंडली है, वो अपने बच्चों के फ्यूचर को जो है एक्सेप्ट कर लिया कि जो बच्चे चाहते हैं, जो उनका पैशन है उसी तरीके से वो आगे फॉलो करना चाहते हैं। लेकिन कुछ पेरेंट्स अभी भी है जो कि बहुत ही अच्छे और वेल लिटरेट पेरेंट्स है, लेकिन वो शायद अपनी इच्छाओं को बच्चों पे थोपते हैं।
<laughs>
तो इसमें जो है जैसे कुछ पेरेंट्स हैं जो इंजीनियरिंग के भी नॉलेज देना चाहते हैं, मेडिकल के भी नॉलेज देना चाहते हैं, कम्युनिकेशन के भी नॉलेज देना चाहते हैं, हर चीज़ पे जो है वो चाहते हैं कि बच्चा हर चीज़ में एक्सपर्ट हो जाए। तो आपका क्या कहना है, कैसे इन पेरेंट्स और इस बच्चों के बीच में कैसे ताल्लुकात होगी, कैसे बॉन्डिंग होगी, कैसे बच्चे शेयर करेंगे कि पापा मुझे ये नहीं करना है, मुझे ये करना है?
जानते हैं <laughs> शिमुल, ये जो आपने जो समस्या रखी, इसमें दो तरीके की चीजें हैं। नंबर एक, पहले क्या होता था, आम परिवार में कई बच्चे होते थे, तो माता पिता सोचते थे अच्छा <laughs> ये इंजीनियर बन जाएगा, वो डॉक्टर बन जाएगा, ये टीचर बन जाएगा, ये फला बन जाएगा।
जी। एक्सपेरिमेंट्स कर लेते हैं।
अब होता क्या है, बच्चों <laughs> परिवार में एक या दो बच्चे, तो आपको लगता है एक बेटा है तो डॉक्टर बन जाए, <laughs> वो इंजीनियर भी हो जाए, उसको गाना भी आना चाहिए, वो खेल में भी अच्छा होना चाहिए, वो ऑलराउंडर होना चाहिए। अच्छा, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा दबाव है। समस्या ये है कि शायद यही गलती हमारे माता-पिता हमारे साथ करते रहे और कहीं ना कहीं उसको हमने अपने सिस्टम में बैठा लिया।
बिल्कुल। लेकिन वो जनरेशन अलग था।
देखिए
आई थिंक बच्चे आज के डेट में बहुत अपडेटेड है।
देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, जनरेशन जनरेशन होता है। उस समय के हमारे जनरेशन के लिए हमारी जो पिछली जनरेशन थी उनके साथ हमारा गैप था।
वो और अलग।
आज में हमारे साथ जो अगले जो जनरेशन है उसके साथ हमारे लिए गैप है। तो जनरेशन, और जब तक नया जनरेशन आता रहेगा और ये जब चीजें रहेंगी तो जनरेशन गैप रहेगा। इसको आपको समझना भी पड़ेगा और उसको आपको सीखना भी पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
देखिए, पहले के जमाने में हमको ये चीज नहीं सोचनी चाहिए, उस समय के हालात अलग थे।
जी।
हमारे माता-पिता के टाइम में जो सोशल अवेयरनेस था वो बहुत सीमित था।
जी।
तब इतना सोशल मीडिया का चलन नहीं था। आज के दिन में सोशल मीडिया के चलन से हुआ क्या, दुनिया छोटी होती चली जा रही है, सिकुड़ रही है।
जी।
अब बच्चे उनसे भी परिचित हो रहे हैं जो कि ज्योग्राफिकली कहीं दूर बैठे हुए हैं और उससे अपना रिश्ता बना लेते हैं। जब रिश्ता बनाने की बात आती है दोस्तों, तो उसमें अपने आप में एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, चाहे वो रिश्ता कोई भी हो, एक मित्रता का ही क्यों ना हो, और वो सोशल मीडिया पे ही क्यों ना बनो, उसमें भी एक शिष्टाचार, उसमें भी एक आपसी व्यवहार, ये सारी बातों को समझना और रखना बहुत अनिवार्य है। अभी आपने एक बात कही कि माता-पिता अपने बच्चों से उम्मीद लगाना, क्या ये गलत है? मैं इसे गलत नहीं मानता। माता-पिता अपने बच्चों से उम्मीद नहीं लगाएंगे तो किससे लगाएंगे? पड़ोसी से लगाएंगे? नहीं। अब क्या ये बच्चों का अपने से कोई उम्मीद रखना, क्या वो गलत है? नहीं साहब, जिंदगी उसकी है। अब बात सिर्फ इतनी है कि एक दूसरे की बात में एक सामंजस्य को बैठाना, कहीं ना कहीं we have to sit across the table, we have to come to the same platform. आज हम यहाँ पे एक दूसरे के साथ एक चर्चा कर रहे हैं और वो इसलिए पॉसिबल है क्योंकि हम लोग बराबर ही में बैठे हैं।
यस।
कैमरा सेट होने से पहले कैमरा मैन ने पहले देखा कि आपका हेडरूम हमारे हेडरूम के बराबर हो। खड़े होने के बाद आपकी लंबाई क्या है, हमारी लंबाई क्या है, मायने नहीं रखता जब तक यहाँ पे बैठे। ये समानता क्यों रखी गई है? कैमरे में हम एक दूसरे को समान क्यों देखना चाहते हैं?
ताकि जब कोई बातचीत हो, जब लोग देख रहे हो, स्क्रीन पे देख रहे हो, तो कम से कम विजुअली ये बात को समझ में आए कि अच्छा दोनों जने एक ही लेवल पे बात कर रहे हैं, they are sitting on a simple platform. क्या माता पिता ये चीज बच्चों के साथ कर रहे हैं? हम बच्चे को हमेशा नीचे देख के बात करना चाहते हैं, हम एक्सपेक्ट करते हैं बच्चा हमारी तरफ चेहरा ऊंचा करके बात करे। समस्या दोस्तों यहीं पे आती है। जब तक आप बच्चे को अलाउ नहीं करेंगे अपने बराबर में आके अपने बात रखने की, तब तक आप उसकी समस्याओं को समझ नहीं पाएंगे। उसका इंटरेस्ट किस चीज में है। आपका बच्चा एक अच्छा लेखक बनना चाहता है, आप उम्मीद लगा के बैठे हैं कि वो भाई एक एस्ट्रोनॉट बनेगा या पायलट बनेगा या डॉक्टर बनेगा। हो सकता है वो आपके दबाव में आके उस तरीके से विषय चयन तो कर ले, लेकिन अगर उसमें वो समझ नहीं है तो फिर समस्या ये आएगी कि कहीं ना कहीं वो डिसइंटरेस्ट लेके पढ़ाई करेगा और उसमें सफलता नहीं पाएगा। अंततः नुकसान किसका है? आपका पैसा का नुकसान हो रहा है, समय का नुकसान उसका भी हो रहा है, आपका भी हो रहा है। अगर इसी जगह अगर आप उसकी बात समझ लेते हैं तो चीजें कुछ यहाँ पे अलग साबित होंगी। और यही चीज बच्चों के लिए है। जब आप अपना career चूज करते हैं तो एक बात आपको समझनी पड़ेगी कि आपको शायद अभी चीजें ऊपरी ऊपरी तौर पर आपने देख के समझ लिया, आपने उसके विषय में रिसर्च ठीक से नहीं किया है। बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जब हम इंटरनेट पर सर्च करके हमें अच्छी लगती हैं, जबकि उसकी व्यवहारिकता में शायद वो आप उसमें उतने कामयाब ना हो पाए। इस वजह से माता-पिता चिंतित होते हैं। अगर आप भी इस बात को समझ सकेंगे तो अपने बातों को लॉजिकली, मैंने शुरू में ही कहा था ना कि अगर तथ्यों के साथ अगर आप किसी तर्क को रखते हैं तो तर्क कुतर्क में कभी तब्दील नहीं होगा। कुतर्क तब होगा जब आप सिर्फ जिद करते हैं और आपके पास उस जिद को साबित करने के लिए आपके पास कोई भी तथ्य नहीं होते, फैक्ट्स एंड फिगर्स नहीं होते। आपने कहा पापा मैं जो हूं मैं डॉक्टर बनना चाहता हूं, और पता चला कि आपके बायोलॉजी का जो मार्क्स है वो सबसे लीस्ट पर है। आपने हवा में आपने सोच लिया कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूं। तो अगर इसमें नहीं है तो माता-पिता का काम है आपको समझाना, और आपका काम है कि वास्तविकता से प्रारूप होना, उसके स्वरूप होना, आपको आईने के सामने खुद खड़ा होना पड़ेगा।
बिल्कुल, ये जो आपने वास्तविकता जो ये शब्द का यूज़ किया है, मैं स्टूडेंट्स को थोड़ा-सा अब पूछूंगी कि जब स्टूडेंट्स को एक अ, बाइक लेनी होगी या फिर कोई स्मार्टफ़ोन या स्मार्ट वॉच लेनी होती है, तब कितनी खूबसूरती के साथ वो लोग माता-पिता को समझाते हैं, है ना?
<laughs>
लेकिन आजकल के स्टूडेंट्स तो ये नहीं बोलते हैं कि मुझे डॉक्टर बनना है, वो शायद ज़्यादातर ये बोलते हैं मुझे यूट्यूबर बनना है, <laughs> मुझे ट्रैवलर बनना है, मुझे ब्लॉग <laughs> मुझे ब्लॉगर बनना है।
<laughs> और माता-पिता को समझ में नहीं आती बात।
तो आई थिंक आप स्टूडेंट्स आप बहुत क्लेवर हैं और आपको पता है कि माता-पिता से कैसे बात करनी है, लेकिन जो चीज़ आपके फ़ायदे के लिए है, जो आपके career, आपके फ़ायदे, आपकी पूरी ज़िंदगी उसके ऊपर डिपेंड करता है, आप उसी चीज़ पे तर्क नहीं करते। जैसे कि सर ने बताया कि तर्क और कुतर्क में क्या डिफरेंस है, आई थिंक आज आपको बहुत अच्छे से समझ में आया, राइट? तो Shubhankar जी बहुत अच्छा लगा। आई थिंक हमारे स्टूडेंट्स ज़रूर इससे कुछ मोटिवेश होंगे और आ, कुछ ना कुछ ज़रूर उन्होंने सीखा होगा, राइट?
और शिमुल, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे ही शो में मुझे बुलाने के लिए। वैसे तो आपसे मैं बात करता रहता हूँ, लेकिन आज जो बातचीत हुई वो कुछ अलग ही था, और मैं आशा करता हूँ कि आपको इस जो एपिसोड से है आप कुछ लेके जाएंगे। और दोस्तों, अगर आपको इस विषय में कुछ भी जानकारी हासिल करना हो या मुझसे कोई व्यक्तिगत रूप से अगर आपको संपर्क साधना है तो प्लीज़ जो नीचे जो हमारे जो संपर्क करने के जो नंबर्स दिए जाते हैं, जो व्हाट्सएप नंबर्स दिए जाते हैं, वो व्हाट्सएप डिटेल दी जाती है, वो आप ही के लिए है। आप हमें मेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं।
जी हाँ।
एक चीज़ जरूर कहूँगा कि ये जो समर वेकेशन है जिन बच्चों के लिए चल रहा है, उसको खाली ना जाने दें। अगर इसमें आप कुछ एक नया स्किल पकड़ सकें, उसको अगर पॉलिश कर सकें, प्लीज़ इसका फायदा जरूर उठाएं।
जी हाँ, बिल्कुल, अगर मोबाइल ही देख रहे हैं, मैं भी ये बिल्कुल बोलना चाहती हूँ और आप स्टूडेंट्स को मैं बोलती भी हूँ कि अगर मोबाइल ही देख रहे हैं या फिर टीवी देख रहे हैं, कुछ उसमें से कुछ पूरे दिन में एक टॉपिक लीजिए जिसमें आप कुछ न्यू चीज़ लर्न कर सकते हैं। बिकॉज इसमें क्या होता है, लर्निंग कंटिन्यूअस एक प्रोसेस है जिसको जो है आप अपने डेली रूटीन में अगर लाएंगे तो आई थिंक आप बहुत अच्छे कम्युनिकेटर या बहुत अच्छे नॉलेज रख सकते हैं अपने लिए, राइट?
बिल्कुल सही बात।
Thank you so much Shubhankar ji, हमारी शो में, आपके ही शो में आने के लिए और हमारे बच्चों को करेक्ट गाइडेंस देने के लिए। सो स्टूडेंट्स, फिर से हम एक न्यू टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीक न्यू एपिसोड में आपसे मुलाकात करेंगे और तब तक के लिए keep smiling and stay healthy. चलिए तो नेक्स्ट वीक फिर मिलते हैं। Keep watching career couch with Shubhankar every Sunday 9 PM only on Prime TV. Thank you, take care.